दीपक मिश्रा शुरुआत करेंगे बुलेटिन की बड़ी खबरों के साथ। भोपाल से इस वक्त खबर मिल रही है, जहाँ कुछ ही देर बाद, थोड़ी देर में कांग्रेस विधायक दल की बैठक कमलनाथ के निवास पर शुरू होने वाली है। बता दें आपको, कल 28 दिसंबर से विधानसभा का शीतकालीन सत्र शुरू होने वाला है कोरोना संक्रमण काल के बीच, और ऐसे में विधानसभा सत्र को लेकर रणनीति पर चर्चा होगी। कुछ ही देर में कांग्रेस विधायक दल की बैठक कमलनाथ के निवास पर शुरू होगी, जहाँ विधायकों के एकत्रित होने का, जुटने का सिलसिला शुरू हो गया है। कांग्रेस के विधायक कमलनाथ के निवास पर पहुँच रहे हैं। हम रुख करेंगे ज्यादा जानकारी और बातचीत के लिए इस खबर पर हमारे संवाददाता वासु चौरे का हमारे साथ लाइव जुड़ गए। वासु, क्या हलचल देख रहे हैं आप कमलनाथ के निवास पर? कितने विधायक एकत्रित हो गए हैं और क्या रणनीति होगी, क्या जानकारी?
अब बिल्कुल देखिए, जो आगामी शीतकालीन सत्र है दीपक, उसको लेकर आज कांग्रेस विधायक दल की एक अहम बैठक आहूत की गई है। पीसीसी चीफ कमलनाथ के आवास पर यह बैठक होने जा रही है और धीरे धीरे जो विधायक हैं, पूर्व मंत्री हैं, कांग्रेस के वरिष्ठ पदाधिकारी हैं, उनके पहुँचने का सिलसिला शुरू हो गया है। आज सिलसिलेवार रूप से रणनीति बनाई जाएगी, रणनीति तैयार की जाएगी कि किस तरीके से सदन को विपक्ष में घेरा जाए। और कल एक कांग्रेस का बड़ा प्रदर्शन है। हमारे साथ कांग्रेस के विधायक विपिन वानखेड़े जुड़ चुके हैं। सर, क्या कुछ आज खास होने वाला है विधायक दल की रणनीति में, बैठक में?
देखिए, ये तो बैठक होने के बाद ही मालूम पड़ेगा कि क्या निर्णय बैठक में हो रहे हैं, लेकिन निश्चित तौर पर आने वाले समय में विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव भी होना है। साथ ही जिस प्रकार से किसानों पर काला कानून थोप कर सरकार अपना तानाशाही रवैया दिखा रही है, उसके विषय में भी चर्चा होने की संभावना है, एवं अन्य भी कई सारी ऐसी गतिविधियाँ जो दैनिक रोजमर्रा के जीवन से जुड़ी हुई हैं या राजनीतिक गतिविधियाँ, उन पर चर्चा होने की संभावना
तो कल आपका प्रदर्शन भी है, उसको लेकर भी आज बातचीत होगी। विधानसभा का जो घेराव करने का कांग्रेस ने आह्वान किया है,
है। जो कल प्रदर्शन होने जा रहा है, ये प्रदर्शन तो सिर्फ ट्रेलर है। आने वाले समय में लाखों किसान सड़क पर निकल कर आएँगे और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के निवास का घेराव करेंगे।
तो दीपक, हम विपिन वानखेड़े जी से बात कर रहे थे, कांग्रेस के विधायक हैं। साफ तौर पर उन्होंने कहा कि विस्तृत रणनीति तैयार की जाएगी कि किस तरीके से विधानसभा का जो सत्र है इसमें सरकार को घेरा जाए, क्या जो मुद्दे हैं, खासकर जो महँगाई है, पेट्रोल डीजल के बढ़े हुए दाम हैं, किसानों का जो आंदोलन चल रहा है, इन तमाम मसलों पर आज इस जो विधायक दल की बैठक होने वाली है कमलनाथ के आवास पर, उसमें रणनीति तैयार की जाएगी और रूपरेखा बनाई जाएगी। दीपक।
वासु, मैं आपसे यह भी समझना चाहूंगा, आप सुबह से इस बीट को कवर कर रहे हैं, कांग्रेस के विधायकों से भी, कांग्रेस के नेताओं से भी आप बातचीत कर रहे हैं। आज उड़ी उड़ी खबरें ये भी आई थी कि कुछ विपक्ष के नेता इस सत्र को टालना चाहते हैं क्योंकि कोरोना काल में शीतकालीन सत्र हो रहा है। हालाँकि गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि सरकार की पूरी कोशिश रहेगी कि हम सत्र को ना टालें, हालाँकि आखिरी फैसला हम कुछ ही देर बाद जो सर्वदलीय बैठक होने वाली उसमें लेंगे। इसको लेकर आपके पास कुछ जानकारी है, कुछ अपडेट है?
बिल्कुल दीपक, देखिए आपने ठीक कहा, जो विधानसभा सत्र है कोरोना संक्रमण के बीच हो रहा है और ये बहुत महत्वपूर्ण इसलिए भी हो जाता है क्योंकि मध्य प्रदेश में जब से शिवराज सिंह चौहान की सरकार बनी है, यानी कि सत्ता परिवर्तन के बाद से अब तक कोई भी एक इस तरीके का सुव्यवस्थित सत्र नहीं हो सका है क्योंकि कोविड का संकट संक्रमण काल चल रहा है। ऐसे में जो विधायक हैं उनके बहुत सारे प्रश्न हैं, बहुत सारे अहम मुद्दे हैं, विधेयक हैं और खासकर देश का जो सबसे चर्चित अभी विधेयक है धर्म स्वतंत्र अधिनियम 2020 जो लव जिहाद को लेकर कानून है उसको विधानसभा में पेश किया जाना है। तो इन तमाम अनुपूरक बजट इस विधानसभा सत्र के दौरान आना है, तो इन तमाम अगर चीजों पे ध्यान दिया जाए तो ये सत्र होगा ऐसा अभी तय माना जा रहा है।
हम्म।
हालाँकि कुछ देर बाद जो सर्वदलीय बैठक है उसमें कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही दलों के जो प्रतिनिधि हैं वो शामिल होंगे और अपना अपना पक्ष रखेंगे। इसके बाद जरूर एक आम सहमति बनाने की कोशिश की जाएगी और जो विधानसभा सत्र है उसके स्वरूप को लेकर इसी बैठक में निर्णय लिया जाएगा। हालाँकि देखिए बीजेपी की भी विधायक दल की बैठक हो रही है और कांग्रेस की भी विधायक दल की बैठक हो रही है। इससे ये बात तो साफ है कि दोनों ही दलों ने सत्र को लेकर तैयारियां की हुई हैं, तो ऐसा बहुत ज्यादा अनुमान नहीं है कि सत्र को स्थगित किया जाए। दीपक।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए वासु। आपसे अपडेट्स हम लेते रहेंगे, आप नजरें जमाए रखें इस पूरी खबर पर। बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए। कांग्रेस के विधायकों का पहुँचने का सिलसिला शुरू हो गया है। कमलनाथ के निवास पर यह बैठक अब से कुछ ही देर में शुरू होने जा रही है।